हे गाइस, मैं आज आप सबको Bajaj dominar 250 का review करके दिखाना जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये है वो बाइक मेरे पास में। तो इस बाइक के अंदर क्या क्या है वो सब जानने के लिए प्लीज़ मेरा ये वीडियो पूरा देखना। तो चलिए शुरुआत करते हैं review.
हे गाइस, आपके लिए मैं लेकर आया हूँ Bajaj Dominar 250 BS6। आपके सामने है ये bike, sporty stylish naked bike है ये। अगर आप 250 सीसी का कोई बाइक खरीदना चाहते हो तो ये वीडियो खास करके आपके लिए है। इस बाइक के अंदर क्या क्या है वो सब मैं अभी डिटेल्स में आप सबको दिखाने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ मेरा ये वीडियो पूरा देखना। तो ये है हेडलाइट, जो हेडलाइट है वो बल्ब नहीं है, यहाँ पे एलईडी हेडलाइट आपको देखने को मिलता है। और हेडलाइट का जो डिज़ाइन है वो एकदम न्यू मॉडल का एकदम स्टाइलिश डिज़ाइन है, जैसे देख रहे हो आपके सामने है। और ये सामने का suspension telescopic 37 M M U S D fork 135 M M travel का हाइड्रोलिक देखने को मिलता है आपको सामने का। इसकी जो स्पीड है वो 0 से 100 किलोमीटर तक रफ्तार पकड़ती है 10.5 सेकंड पे, ओनली फॉर 10.5 सेकंड पे। यह है सामने का टायर का जो साइज है वो 180 17 का साइज है। और यह है सामने का डिस्क ब्रेक जो है 300 एम एम का, यानी कि डिस्क ब्रेक जो है वो थोड़ा सा बड़ा है, बाकी बाइक से भी ये थोड़ा बड़ा है। ये एयर कोल्ड बाइक नहीं है, ये लिक्विड कूलिंग बाइक है। यहाँ पे कूलिंग सिस्टम दिख रहा है आपको, लिक्विड कूलिंग है ये। अगर इसकी कार्ब वेट की बात करें तो 180 केजी का कार्ब वेट है इसका। एडिशनल फीचर्स जो दिया गया है यहाँ पे ट्विन बैरल एग्जॉस्ट दिया गया है। और यह 5 गियर नहीं, इस बाइक पे आपको 6 गियर देखने को मिलता है। यहाँ पे गियर जो है वो दिख रहे हो। इस बाइक पे कोई किक देखने को मिलता नहीं है, यहाँ पे सेल्फ, ओनली सेल्फ पे ही ये बाइक स्टार्ट होगी। और ये BS6 model का बाइक है, देखते ही पता चलेगा आपको ये एकदम रेसिंग बाइक है। इसका जो स्टाइल है नेकेड रेसिंग स्टाइलिश बाइक है ये। पीछे जो बैठेगा उसकी पैर रखने की जगह है ये, यहाँ पे स्टाइलिश देखने को मिलता है आपको, पीछे पैर रखने की जगह भी। इसकी जो फ्यूल कैपेसिटी है वो 13 लीटर की देखने को मिलता है, यहाँ पे 13 लीटर की टैंक कैपेसिटी है इसकी। माइलेज करीबन 30 से 35 किलोमीटर चलती है एक लीटर पे। और ये है dominar का लोगो जो देख रहे हो एकदम स्टाइलिश है, आपको देखने को मिलता है यहाँ पे स्टाइलिश लोगो। और यहाँ पे थोड़ा सा छोटा एक डिजिटल मीटर भी, मिनी मीटर देखने को आपको मिलता है। यहाँ पे बजाज का लोगो भी है। यहाँ पे आपके दाएँ हैंड के और सेल्फ एंड पावर का बटन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे एक्सीलेटर भी है यहाँ पे। और दूसरी ओर मैं बात करूँ तो दूसरी ओर आपको हॉर्न इंडिकेटर एंड पास का बटन आपको देखने को मिलता है यहाँ पे, जैसा कि बाकी सभी बाइक में भी ऐसा ही देखने को मिलता है। चाबी मैं ऑन करूँ तो चाबी ऑन करते ही डिजिटल मीटर पे कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। यहाँ पे स्टाइलिश डिजिटल मीटर है, देखो चाबी ऑन कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, चाबी ऑन करते ही डिजिटल मीटर पे कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। एक तरफ देख रहे हो आरपीएम, स्पीड मीटर, टाइम, वो सब यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि बाकी सभी बाइक में भी देखने को मिलता है।
इस बाइक पे आपको फोर वैल्व देखने को मिलता है। अगर बैकलाइट की बात करूँ तो एकदम न्यू स्टाइलिश डिज़ाइन का एक बैकलाइट देखने को मिलता है यहाँ पे। और ये बल्ब नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ये एलईडी है, एकदम स्टाइलिश है। आपको देखते ही आपको लगेगा कि ये न्यू मॉडल का है। यहाँ पे डी टू फिफ्टी लिखा हुआ है, यानी कि टू फिफ्टी सी सी का बाइक है। तो ये है लोगो और ये है पीछे का टायर, जो साइज है वो वन थर्टी सेवेंटी सेवेंटीन का साइज है पीछे का टायर का। पीछे की जो सस्पेंशन है वो सिंगल सस्पेंशन देखने को मिलता है। यहाँ पे multi step adjustable monoshock with nitrox wheel stroke of 110 mm का एक हाइड्रोलिक देखने को मिलता है पीछे पे। सीट के नीचे आप आपकी ज़रूरती सामान कुछ रख सकते हैं, उसके लिए आपको इसको चाबी ऑन करके यहाँ पे चाबी को ऑन करके पीछे की सीट को ओपन करना पड़ेगा। सामने और पीछे दोनों ब्रेक ही डिस्क ब्रेक है। पीछे की जो ब्रेक है वो 230 mm का डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिलता है। अगर आप कोई स्पोर्ट नेकेड स्टाइलिश बाइक खरीदना चाहते हो तो आपके लिए ये बाइक बहुत ही बेहतर होगा, मैं गारंटी देता हूँ इसकी। और यह साइलेंसर जो है वो बहुत ही अच्छा है, ऐसा डिज़ाइन आपको और बाकी बाइक में दिखने को नहीं मिलता है। इसका जो साइलेंसर का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही स्टाइलिश है और आप देख रहे हो आपके सामने है, मैं दिखा रहा हूँ आपको इसकी जो साइलेंसर की जो डिज़ाइन है वो बहुत ही अच्छा है, एकदम न्यू मॉडल का है। एट ए एच बारह वोल्ट का बैटरी कैपेसिटी आपको दिखने को मिलता है इस बाइक के अंदर। राइडर की पैर रखने की जगह है, साथ में पीछे का ब्रेक भी है, जैसे कि बाकी सभी बाइक में भी होता है। डी टी एस I engine है, इसलिए डी टी एस I का लोगो आप देख रहे हो। ये है four stroke D O H C four valve liquid cooled twin spark F I engine. ये 248.7 सीसी का इंजन है। मैक्स पावर इसकी 27 P S eight thousand five hundred R max torque 23.5 N M six thousand five hundred R P M single cylinder का इंजन है ये। बजाज की सभी बाइक के एक इंजन के साइड पे एक छोटा सा कांच लगा हुआ होता है। यहाँ पे आप आपकी बाइक की जो मोबिल है वो देख सकते हो कि कितना है, आपके बाइक के अंदर कितना पेट्रोल है वो देखने के लिए यहाँ पे एक लोगो देख रहे हो। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो आपके बाइक के अंदर कितना पेट्रोल बचा हुआ है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर करना और हाँ दोस्तों, मेरा ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो thanks for watching this video.